क्या गेम वापस आएगा अगर आएगा तो फिर कब आएगा यह सवाल अभी हरे की स्पोर्ट प्लेयर के मन में चल रहा है तो देखो यह सवाल के आंसर जानने से पहले आप सबको यह जानना पड़ेगा कि इन नो महिने के अंदर गेम के साथ क्या क्या हुआ है पहले 2022 फ़र फी फार भी है फिर उसी दिन गरेहना के तरफ से यह कनफर्मेशन हमें मिल जाती है कि गेम को आपस्ट और प्लेश च्टोर से अटा दिया गया है उसके बाद बीच में गरेहना के तरफ से एक भी कोई confirmation नहीं मिला अभी तक गरना के तरब से कुछ भी confirmation नहीं मिला है बस अभी चार तारीक को येस भानुशाली OG के owner ने ये tweet किया था कि game बहुत जल्दी वापस आने वाला है उसके साथ-साथ bgmi भी वापस आने वाला है फिर उसके तीन दिन बाद साथ नवेंबर को उन्होंने फिर से ये confirm किया गेम वापस आज आएगा बट मार्च के महीने तक कोई भी बड़े अफिशाल टूर्णामेंट का यह टूर्णामेंट ही नहीं होगा ऑफिशाल टूर्णामेंट बाकि थाड़ बंड़े नहीं होगा पर यह जो चार नवंबर और 14 फिब्वारी इन सब के बीच में गरेना ने इंडियान सर्वर के लिए बहुत कुछ किया है और बहुत कुछ हटा भी यह उसमें से अभी जो रिसेंडली एक गीवे श्ट्रीम हुआ होगा आप सब जानते हो जाते होगे लेने के लिए डाइमंड ओगीवे श्ट्रीम पर और भी बहुत सारे कांट गरेना के साथ हुआ है यह सब देखते हुए देखो अभी तो गरेना टाइम टू टाइम अपडेट भी दे रही है उसके साथ साथ अभी रिसेंडली गेम में बॉम स्कौार्ड का जो टूर्णामेंट लाया है फिर एफेब डबलो एस का लाइ तक गेम आने का कोई कंफरम नहीं है तो उनके वर्ड और ओजी जो भानु यस भानुशाली उनके बातचीत सब देखके यही लगता है कि फ्रेबरी तक गेम नहीं आएगा अगर भी आ गया तो मार्च के तक कोई ओफिशाल टूर्णा में नहीं आएगा देखते क्या होता ह परहुशाल मेरे पास भी अभी तो कोई नहीं एकtime कब तक आएगा बट जरूर My नहीं आने वाला है यह अगार नहीं आने वाला हो था तो गरेना कप का उसका इंडिया आप्रेशन सटैंड ना करुकर चलाए होता एं specific इंडिया से बड़ा खुद की सोचो जितना टॉप आप पहले मारते तो अभी उतना मारते हो क्या तो देखो गरे ना तो वापस लाने की 100% अपने तरफ से कोशिस कर रही है वाकि गवर्मेंट के उपर और जहां वो रेगुलेटिस होते हैं और सब अभी देखो गेम आना कंफरम है गेम कप तो का पसाएगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना